यामिनी कृष्णमूर्ति फेमस हैं कौन से स्टाइल ऑफ डांसिंग के लिए? तो इस जो सही जवाब है हमारा भारतीय नाट्यम के लिए फेमस है। चलिए थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं हम लोग। यामिनी कृष्णमूर्ति जो है इंडियन डांसर हैं भारतीय नाट्यम के और कुचिपुड़ी स्टाइल ऑफ डांसिंग, ठीक है, जो भारतीय नाट्यम जो है वो एक्चुअली में एक major form Indian classical dance का है और इसकी ओरिजिन हुई थी तमिलनाडु में, ठीक है, साउथ इंडिया में तमिलनाडु में भारतीय नाट्यम की ओरिजिन हुई थी। चलिए हम लोग अपना सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। Who amongst the following is renowned in Hindustani classical music? तो इनमें से किसको हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के लिए ज़्यादा जाना जाता है वोकल के लिए? तो इसका जो आंसर है वो है पंडित जसराज। चलिए थोड़ा सा इनके बारे में हम पढ़ लेते हैं एक बार। पंडित जसराज जो है वो इंडियन क्लासिकल वोकलिस्ट थे जो कि मेवाटी घराना से बिलोंग करते थे। कौन सा घराना पूछेंगे तो मेवाटी घराना, ठीक है। Shovana Narayan is a famous Kathak dancer. तो दूसरे जो है शोभाना नारायण कथक डांसर है। माधुरी शानमुख वायडू जो वो इंडियन कार्नाटिक सिंगर थे तमिलनाडु के। और एम एस जो गोपाल कृष्णा है वो एक वायनलिस्ट थे in the field of Carnatic music. Carnatic music की से कि आज के टाइम पे कर्नाटका। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Which of the following places is well known for embroidery form of chikankari? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो हमारे लखनऊ। किस कौन है फेमस? लखनऊ, ठीक है। चिकन करी के लिए फेमस कौन है? लखनऊ। और ये ट्रेडिशनल स्टाइल ऑफ लखनऊ है। It is one of the Lucknow best known textile decoration style है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुछ मैच द फॉलोइंग करना है आपको। देखिए जैसे हीर सॉन्ग दिख रहा है आपको ऑप्शंस में, बंगाल दिख रहा होगा, इसी तरह से आपको बाकी भी अन्य ऑप्शन दिख रहे हैं। आपको इसका मैच करना है, देखना है कि इनमें से इसका सही जवाब क्या है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि who among the following, who among the following जो यहाँ पे is not an exponent of the Odissi style of dance. इनमें से कौन से जो डांसेस हैं इनमें जो है ओडी स्टाइल का, ओडिसी स्टाइल जो है वो नहीं है, ठीक है, नहीं है। तो इसका जो सही जवाब है वो है हमारा ऑप्शन जो बी, ठीक है। ये जो है जिनका नाम है पद्मा सुब्रमण्यम, पद-, पद्मा सुब्रमण्यम जो है ये ओडी डांस नहीं करते हैं। तो थोड़ा जान लेते हैं कि एक्चुअली में कौन सा डांस करते हैं। तो पद्मा सुब्रमण्यम जो है वो इंडियन क्लासिकल भारतीय नाट्यम डांसर हैं। तो कौन से भारतीय नाट्यम डांसर करते हैं? पद्मा सुब्रमण्यम, ठीक है। अब एक और ऑप्शन था इसमें संयुक्तला, ये जो है ये फारमोस्ट एक्सपोनेंट है Indian classical dance of Odia के। सोनल जो है वो भी क्लासिकल डांसर हैं, ठीक है, गुरु भारतीय नाट्यम के ओडी डांसिंग स्टाइल के। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how many strings are on a sarod, एक सरूद पे कितनी स्ट्रिंग्स होती हैं? तो इसके लिए जो हमारा सही जवाब है वो हमारा 19 है। तो टोटल 19 स्ट्रिंग्स होती हैं। एक बार सरूद के बारे में हम लोग थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं। सरूद जो है वो एक स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम यूज़ करते हैं मेनली हिंदुस्तानी म्यूजिक में ऑन द इंडियन सब कॉन्टिनेंट। और जो कन्वेंशनल सरूद था उसमें सतारह से लेकर यानी सेवनटीन से लेकर ट्वेंटी फाइव तक स्ट्रिंग हुआ करती थी, लेकिन आज के टाइम पे कितनी है? यहाँ पे आज के टाइम पे 19 है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Which are the following not pair is not correct, इनमें से कौन सा पेयर जो है वो करेक्ट नहीं है। तो देखिए इसे अमीर खुसरो को सरोद से जोड़ रहे हैं वो, ठीक है, अल्लाह रखा को तबला से, इसी तरह से उत्पल दत्त को फिल्म से, तो देख लीजिए। तो इसका जो सही जवाब है हमारा ये है, ये गलत है, ठीक है। तो थोड़ा जानते हैं कि अमीर खुसरो किसके लिए फेमस थे। अमीर खुसरो में एक्चुअली में इंडो पर्शियन सूफी थे, सिंगर थे, म्यूजिशियन थे, पोइट थे और स्कॉलर थे, जो दिल्ली सल्तनत के टाइम पर रहते थे। खुसरो जो है, Khusro is credited for the invention of sitar, तो ये सितार के लिए फेमस है रैदर देन सरोद के।